हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस video के अंदर मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों हर कुछ वक्त के बाद जो है हमारे सामने कुछ ओकेजन्स आ जाते हैं, जैसे कि किसी का बर्थडे आ जाता है, किसी की एनिवर्सरी आ जाती है, कि, कोई बहुत सारे फेस्टिवल हमारे सामने आते रहते हैं। ऐसे में अगर हम चाहते हैं कि किसी को हम एक बहुत ही अच्छा सा, बहुत ही अट्रैक्टिव, बहुत ही good looking with music without watermark हम किसी को प्रेजेंटेशन बनाकर या तो फिर video बनाकर किसी को विश करें तो वो किस तरीके से किया जाता है। दोस्तों एक एप्लीकेशन जो फिलहाल जो एप्लीकेशन मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, कुछ साल पहले मैंने इस एप्लीकेशन का रिव्यू किया था, लेकिन ये एक हम बोलेंगे ना, अभी जो मैं आपको बताने वाला हूं ये उसका अपडेटेड वर्जन है, कई साल पहले की मैं बात कर रहा हूं। तो दोस्तों यहाँ पर उसका वो पुराना वर्जन हुआ करता था पहले, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आज मैं वो अपडेटेड एप्लीकेशन के बारे में बताऊँगा। बहुत ही अच्छे से फिलहाल अभी ये रीडिज़ाइन हुआ है, बहुत ही अच्छी सी चीज़ें इसके अंदर अवेलेबल की गई हैं, बहुत ही सिंपल सा इंटरफेस है इसका। और दोस्तों यहाँ पर सबसे बेस्ट बात इसके अंदर ये है कि ये पेड वर्जन को हम फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब वो कैसे पॉसिबल है मैं आपको video में ही बताऊंगा। तो दोस्तों अगर आपने अब तक के technicalbonus को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस video को स्किप करने से पहले लाइक ज़रूर करके जाना। तो चलिए बढ़ते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ और प्रैक्टिकली ही इस चीज़ को देख लेते हैं। फ्रेंड्स जैसे आप इसे ऑन करोगे कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस हमें देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो कुछ ट्रेंडिंग यहाँ पर ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं क्या ओकेजन अभी चल रहा है, क्या चीज़ ट्रेंडिंग में है वो आप देख सकते हैं। जैसे कि फ़िलहाल हैप्पी गणेश चतुर्थी, या तो फिर हम देख सकते हैं यहाँ पर हैप्पी मुहर्रम, या तो फिर अलग अलग जो भी ट्रेंडिंग में यहाँ पर प्रेजेंटेशन इस एप्लीकेशन के अंदर बन रहे हैं वो यहाँ पर हमें दिखाई देते हैं। तो चाहे तो आप उसको उसी उसी एप्लीकेशन उसी तरीके का प्रेजेंटेशन भी आप बना सकते हो उस थीम को लेकर। उसी तरीके से यहाँ पर अलग अलग सोशल मीडिया की जो मीडिया होता है उसको आप डाउनलोड कर सकते हो। नीचे की तरफ बहुत सारी थीम्स दी है इसके अंदर। सबसे नीचे की तरफ तीन ऑप्शन हमें दिए हैं, स्लाइड शो है जो फिलहाल अभी हम देख रहे हैं, और उसी तरीके से एक प्लस का साइन है जिसके ज़रिए हम एक नया प्रेजेंटेशन या video बना सकते हैं। इंस्टा ग्रिड्स है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको पहले तो यही बताने वाला हूँ कि किस तरीके से बहुत ही आसानी से हम कम वक्त में बहुत ही अट्रैक्टिव सा प्रेजेंटेशन और विदाउट वाटरमार्क जो हम बना सकते हैं। दोस्तों video को आप complete देखिए, क्योंकि मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि हम इसे हमारे गैलरी में कैसे सेव करें। एक बहुत सा एक एक्चुअल में यहाँ पर एक एक video इस, इस, इस टॉपिक के ऊपर मैं पहले भी बना चुका हूँ। सेम एप्लीकेशन के ऊपर मैंने बनाया था कुछ साल पहले, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ये फिलहाल उसका ये अपग्रेडेड वर्जन है। उस एप्लीकेशन उस video के ऊपर मुझे कमेंट आई थी कि ये इसके अंदर बनाई गई बनाया गया video जो है वो हमारे गैलरी में सेव नहीं होता है, तो कैसे करना है। दोस्तों आप complete देखिए इस video को, मैं ये भी आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से गैलरी में सेव करना है। तो चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम इमेजेस को ऐड करेंगे, प्लस का साइन पे टैप करना है।
दोस्तों यहाँ पर देखिए ये फ्री का ऐप है तो कुछ एड्स भी आपको देखने को मिल सकती हैं। सिंपली आप इसे क्लोज कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर हमें ऊपर की तरफ फोल्डर्स नज़र आते हैं, तो यहाँ पर कोई भी एक फोल्डर आप सिलेक्ट कीजिए, उसके अंदर की इमेजेस देखने को मिल जाएगी। तो उस इमेजेस उन इमेजेस को हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से। सेलेक्ट करने के बाद डन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन हमें नजर आएंगे, मैनुअल एंड ऑटो। ये क्रॉप के लिए होते हैं, यानी यहाँ पर आप इमेज का कौन सा हिस्सा आपके प्रेजेंटेशन में, आपके video में रखना चाहते हैं, तो आप इसे मैनुअल या ऑटो दोनों ले सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप मैनुअल लीजिए, क्योंकि ऑटो लेने पर क्या होता है कि इमेज का कुछ ऐसा हिस्सा कट हो जाता है जो हमें रिक्वायर्ड हो। तो यहाँ पर इसके लिए यहाँ पर मैनुअली हम करते हैं। चलिए मैनुअली कुछ इस तरीके से हमें सेट करना है, बहुत ही आसानी से करना होता है दोस्तों। यहाँ पर सिंपली मैं क्या कर रहा हूँ कि फिंगर से इसे इस तरीके से मैं ड्रैग कर ले रहा हूँ और बाकी कुछ भी नहीं, बहुत ही सिंपल से। देखिए आपको भी इसी तरीके से ऐसे आप टू फिंगर के ज़रिए इसको आप साइज़ को इंक्रीज़ भी कर सकते हैं। इमेज अगर आपकी काफ़ी बड़ी है तो उसे आप छोटा कर सकते हैं, रीअरेंज कर सकते हैं आसानी से। देखिए कुछ ही सेकंड्स में ये कंप्लीट हो गया। तो देखिए अट्रैक्टिव से यहाँ पर हमारे सामने प्रेजेंटेशन बनकर रेडी है। दोस्तों यहाँ पर एक जो थीम हमने लिया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इसमें म्यूजिक ऐड है, इसमें हम बोलेंगे कि स्लाइड प्रेजेंटेशंस ऐड है। तो दोस्तों अगर हम चाहते हैं कि आप इसे बदल दे तो यहाँ पर नीचे की तरफ कुछ ऑप्शंस हमें नज़र आते हैं, इनमें और भी हम बदलाव कर सकते हैं, जैसे कि ऐड इमेज होता है, अगर जितनी इमेज आपने ऐड की है इनके अलावा और अगर ऐड करनी है तो आप ऐड कर सकते हैं। स्वाइप का ऑप्शन इस्तेमाल करके यहाँ से बहुत सारी जो इमेजेस हैं उनको आप रिमूव कर सकते हैं। उसी तरीके से थीम पर टैप करके यहाँ पर बहुत सारी थीम्स है, इनमें से कोई भी थीम यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अट्रैक्टिव अट्रैक्टिव थीम्स यहाँ पर अवेलेबल है। टेक्स्ट आप देख सकते हैं जो फिलहाल अभी जितने भी स्लाइड्स यहाँ पर प्रेजेंट हो रही है, और इनमें अगर कोई टेक्स्ट अगर प्रेजेंट है तो अगर आप वो एडिट करना चाहते हैं तो टेक्स्ट पर टैप करके उसे आप एडिट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर फैशन एंड स्टाइल कुछ इस तरीके से यहाँ पर हम एडिट कर पाएंगे टाइप करने के बाद। और उसके बाद लास्ट में जो ऑप्शन दिया हुआ है नीचे की तरफ ये म्यूजिक का है, यानी जो म्यूजिक आप, आपको फिलहाल अभी सुनाई दे रही है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि वो बदल जाए तो यहाँ पर हम इसे म्यूजिक पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद तो यहाँ पर हमें बहुत सारे गैलरी के अंदर ऑप्शंस नजर आएंगे, अलग-अलग सेक्शंस यहाँ पर बने हैं। आप देख सकते हैं बहुत सारे जितने भी यहाँ पर म्यूजिक से कुछ के आगे लिखा है यूज़ और कुछ के आगे डाउनलोड का बटन बना हुआ है। तो जिसमें यहाँ पर यूज़ लिखा हुआ है मतलब वो डाउनलोडेड है, पहले से मैंने इसे डाउनलोड कर रखी है। तो उसे यहाँ पर इससे हम प्रीव्यू भी कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। उससे पहले प्ले का बटन है, प्ले के बटन पर टैप करके इसे आप प्ले भी कर सकते हैं, चाहे तो डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं अगर आपको पहले से पता है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ से हम यूज़ पे टैप करके वो म्यूज़िक को हमारे प्रेजेंटेशन में अप्लाई कर देंगे। अब आते हैं यहाँ पर कि इसका जो वाटरमार्क होता है उसे किस तरीके से रिमूव करें। दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने जैसे कि बताया कि ये पेड है, यानी पेड आप कैसे करोगे, तो बहुत सारे पेड वर्जन ऐसे होते हैं कि जिनके लिए हमें कुछ अमाउंट पेड करनी होती है। बहुत सारे पेड ऐसे होते हैं कि आपको ऐड शो करने पर जो है वो उतना ही पर्टिकुलर पोर्शन जो है वो फ्री में यूज़ करने के लिए मिल जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं फिलहाल जो प्रेजेंटेशन हमारा चल रहा है उसमें यहाँ पर वाटर मार्क है, उसमें क्रॉस का साइन है। जैसे ही आप इसे टैप करोगे ये बोलेगा वॉच वॉच ऐड। तो यहाँ पर जैसे हम वॉच ऐड पर टैप करेंगे एक ऐड शुरू होगी। एक्चुअल में यहाँ पर ऐड जो है थोड़ी सी बड़ी होती है, तो ऐड जब कम्प्लीटली यहाँ पर एंड हो जाएगी तो वो जो वाटरमार्क है वो वहाँ से जो है वो हट जाएगा। ये एक हम बोलेंगे हर एक स्लाइड प्रेजेंटेशन के लिए एक ही होता है। एक बार वॉच करोगे आप, इसे क्लोज कर दीजिए कंप्लीट होने के बाद, तो आप देख सकते हैं ये यहाँ से जो है वो रिमूव हो गया। अभी विदाउट वाटरमार्क विथ म्यूजिक यहाँ पर फ्री में हम हमारा प्रेजेंटेशन बना सकते हैं कुछ इस तरीके से बहुत ही आसानी से। अब बात करते हैं कि सेव किस तरीके से करना है। तो सेव पर टैप करना है। आप देखेंगे जैसे ही हम सेव पर टैप करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर कुछ सेकंड का टाइम तो लगेगा। और यहाँ पर तो सबसे पहले बात एड्स कुछ हमें यहाँ कुछ हमें दिखाई जाएगी। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर क्या होता है कि जब पूरा प्रेजेंटेशन बन जाता है तो बन जाने के बाद ये क्या करता है कि एप्लीकेशन हमें अलाउ करता है हमारे सोशल मीडिया पर शेयर करने के लिए। हमारी गैलरी में सेव करने का ऑप्शन इसके अंदर अवेलेबल नहीं है, तो वो कैसे करना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए बहुत ही आसान सा है, कैसे करना है मैं आपको फिलहाल अभी बताता हूँ। फिलहाल देखिए यहाँ पर जो है सबसे पहले तो ऐड को हम स्किप कर लेते हैं, ये ऐड चल रही है फिलहाल।
अपने फ़ोन से एक क्रिएटिव वीडियो शूट करना चाहते हो, सबसे पहले आप लोग को अपने मोबाइल को उल्टा करते हुए ज़मीन पर रख देना है एंड जो ऑर्डर।
तो यहाँ पर चलिए ऐड को मैंने क्लोज़ कर दिया। क्लोज़ करने के बाद यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर कहीं पर भी मोर में भी अगर हम जाते हैं, जैसे कि ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं व्हाट्सएप है, इंस्टा है, Facebook है, यूट्यूब है, मोर है। हाँ, तो मोर पर भी जाने के बाद अब तो यहाँ पर आपकी गूगल फोटोज़ पर इसे अपलोड कर पाओगे या तो फिर माई ड्राइव में अपलोड कर पाओगे। और अलग अलग ऑप्शन यहाँ पर दिए हैं, लेकिन कहीं पर भी सेव करने का कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। तो दोस्तों एक चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि देखिए यहाँ पर जब इसके अंदर हम सेव बटन पर टैप कर देते हैं तो ये हमारी गैलरी में सेव हो जाता है। बहुत सारे लोग जो है वो कंफ्यूज होते हैं कि यहाँ पर ये तो सेव ही नहीं हुआ, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ये हमारी गैलरी में डायरेक्टली सेव हो जाता है। तब आप देख सकते हैं स्लाइड शो। और इन केस अगर यहाँ पर आपके पास जो गैलरी है उसके अंदर ये डायरेक्टली जनरेट नहीं हो रहा है, अगर नहीं आ रहा है तो फिर आपको क्या करना है, तो फिर इसके लिए यहाँ पर आपको आपके फाइल मैनेजर में जाना है, जहाँ पर भी जो भी आपका फाइल मैनेजर है उसे आप ऑन कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है। सर्च करने में जैसे कि एग्जांपल के तौर पे यहाँ पर अगर आप सर्च करोगे स्लाइड शो, तो जहाँ पर उससे रिलेवेंट फोल्डर्स जो है वो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएंगे। तो स्लाइड शो में यहाँ पर देखिए स्लाइड शो जो हमारा एप्लीकेशन है तो हमने यहाँ पर स्लाइड शो बनाया था। तो स्लाइड शो के अंदर यहाँ पर हमें वो वो सारे देखो नीचे की तरफ जो यहाँ पर तीन फाइल्स है, तो ये तीन फाइल जो ये हमारे प्रोजेक्ट्स हैं, तो यहाँ पर जो हमने अभी क्रिएट किए हैं, ये मेरा पुराना है, चलिए इसको मैं प्ले करता हूँ जो अभी मैंने आपके सामने बनाया है। तो कुछ इस तरीके से देखिए, तो यहाँ पर ये बहुत ही आसानी से हमने क्रिएट कर लिया। और सेव किस तरीके से करना है ये भी मैंने आपको बता दिया। सेव करना नहीं होता है दोस्तों, एक्चुअल में यहाँ पर बाय डिफॉल्ट हमें डायरेक्टली सेव होकर मिल जाता है, लेकिन बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सेव तो हुआ ही नहीं, डायरेक्टली शेयर करने का ऑप्शन है। तो दोस्तों आपके लिए ऑप्शन अवेलेबल है, ये एप्लीकेशन के अंदर प्रेजेंटेशन डायरेक्टली सेव हो जाता है। आप इसे करके देखिए, आपका क्या रिव्यू है इसके बारे में, आप क्या सोचते हैं, किस तरीके का एप्लीकेशन है और मैंने जो आपको बताया है ये किस तरीके से बताया, तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं। आप करके देखिए, इनकेस अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है जो भी चीज़ मैंने आपसे शेयर की आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप इन सारी चीज़ों से सेटिस्फाइड हैं तो इस video को आप लाइक ज़रूर कीजिए, इस video को अपने दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आपने अब तक के आपके ही टेक्निकल चैनल technical bonus को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी कोई एक नई video इस चैनल पर आए तो आपको इसका मैसेज मिले और आप उस video को देखकर अपने नॉलेज को बढ़ा पाए। तो दोस्तों जल्दी ही मिलेंगे एक नए और बहुत ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल टॉपिक के साथ। तब तक के good bye and take care.